आध हमनमकिनभाड़किले न मोग्षफळी बनायेगे, जिसे हारी सिंभी धिसे, गर परstar sellers नमकिन मुखळी बनाना बहुत हहता है, इसे हम माईक्राब में बनाएगे, माइकराव में ये कुछी मिनुटों में बन जाती हैं। ये परभी भी हैं, तो बच्चों और बड़ों को जरूर बनाके खिलाएं। ऐसे ही माइकराव की रेशीपी देखने के लिए, हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में दीके वेल आइकोन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हर नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, वीडियो को लाइक और सेर्व करें. माइक्रोव में नमकिन मुंफली बनाने के लिए सबसे पहले हमें जाएके माइक्रोव प्रूव काच का बाउ, तो हम लेंगे एक कप मुंफली, मुंफली हमें बड़े दाने वाली लेनी है, ग्राम में ये 125 ग्राम है, इसमें हम डालेंगे 3-4 टीस्पून सिंदव नमक, आप रेगिलर नमक भी यूज सकते हो, इसमें हम डालेंगे आधा कप मेजरिंग कप्चय को होता है, वो पानी एक मिट करलेंगे, वो ठोत, इस बाउर कोफ़ हम, दो मिनित के लिए माइक्रो में, माइक्रो हाइप पर कर लेंगे, जो दूमित बाद इसे हमें माइक्रोम में से निकाल लेना है, ये थोड़े हुख हो जाएंगे, तो इसे हमें बिगो कर रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब इसे हम छान लेंगे, और जो एक्स्ट्रा पानी है, उसे हमें निकाल लेना तारा पानी निकल जाए तब तक हम इसके रख दें दो से तीन मिनित बाद सारा पानी निकल चुका है यह मुझक वली को अब इस माइक्रोवेब प्लेट में ले लेंगे पूर इसका एक इवन लेयर कर लें माइक्रोव में जब भी कोई जीद बनाओ तो वो इवन लेयर करके बनाओ तो अच्छी बनेगी अब इस मुझक वली को हम माइक्रोव में तू मिनीट के लिए हाई पावर पर माइक्रोव करेंगे एक मिनीट के बाद इसे पिला लेंगे दो मिनिट बाद आप देख सकते हैं मुंफली हमारी आदी रोस्ट हो चुकी है इस तरह ही से हम टर्न कर लेंगे और फिर से माइक्रोब में हाई पावर पर एक मिनिट के लिए रखेंगे एक मिनिट के बाद हमने इसे बाहर निकाल लिया है फिर से इसे टर्न कर लेंगे आप देख सकते हो अब इसे हम और एक ही मिनिट में हो जाएगे और एक मिनिट के बाद अमारे नमकिन मुंगपली यानि की खारे सिंग बनकर रेड़ी है तोटल छे मिनिट में अमारे नमकिन मुंगपली रेड़ी पहुच चुकी है पहले हमने दो मिनिट के लिए इसे माइक्रोव में हाई पावर पर उबाला था बाद में पानी निकाला कर इसे चार मिनिट के लिए रोस्ट कर लिया है अगर मुंफिलिंग में ज्यादा मॉस्चे हो तो और एक मिनिट इसे आप माइक्रो हाई पर माइक्रोव कर ले हम माइ माइक्रावय के हिसाब से आप इसे एड्जिस कर ले और भर पड़ी आसानी से कुछी मिनोटियों में आप प्रोस्त नम्कीन मूट वली बना सकते हंडी होने के बाद भी आपको लगता है कि अब थोड़ी पच्ची है तो आप फिर से उसे एक मिनिट के लिए माइक्रावय में आई पावर कर मैक्रो कर ली हंडी होने के बाद इसे हम एड्जाइट कंटेनर में 10 से 12 तीन तक स्टोर कर सकते हैं